अलो गाइज कैसे हो आप सब उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे तो गाइज जब मैंने वो यूट्यूब वीडियो बनाया था बाइक वसेस ट्रक्टर जहां पर मेरा यह जो स्प्लेंडर बाइक है वो ट्रक्टर को खीच रहा था लेकिन उसी टाइम वीडियो बनाने के बाद मुझे रियलाइज हुआ मेरा बाइक पुरी तरह से डैमेज हो गया है क्या टैमेज हुआ है आप लोग को दिखाते हैं यह ज जैसे भी करो यह की कां भी नेशर पर आपर अंदर बाला यह पाड्स से घूमने के बाद उस्टाब हो चाहित है यह एक दमेज हुआ है दूसरी बात दिखाता हूँ है यह पर यह जो गियर है मेरा जुर्ण शिप्त तो हो रहा है लेकिन लोगी लगाओ घूम रहा है तो ग बाइक का इंजिन वाइल भी चेंज कराना पड़ेगा तो अभी इसको तो करके ले जाते हैं और देखो उसके बाद क्या होता है यहां से जो गराज है यहां पर भाइक ठीक होता है वो डेर से दो किलिमेटर दूर है तो इसको यह भाइक को यह दूसरी बाइक से तो करके ले जाओंगा और ग्राज में जाने के बाद क्या होता है आप सब लोग को देखेंगे चलो देखते हूं है दो कि अ तो दोस्तो अभी मैं बाइक को लेकर गराज आ गया मेकानिक ने सारा सामान डिससेंबल कर दिया है इन रोटर के अंदर जो क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट है वो दोनों डेमेज हो गया है इन दोनों प्लेट्स को चेंज कराना परेगा तो अभी ग्यार बॉक्स का सारा समान अलग से रखा हुआ है और इन पार्ट्स को पेट्रोल से अच्छी तरह से वश कर दिया गया है और यहाँ पर सूखने के लिए छोड़ दिया गया है यह जो प्रेशर प्लेट देख रहे हैं आप लोग यह पूरी तरह से डेमेज हो गया है और यह क्लाच प्लेट भी डेमेज हो गया है इन पेशर प्लेट और क्लाच प्लेट को नया मंगाया है अभी इन दोनों को लगाएंगे अंदर और आप लोग टाइम लैप्स का फुटेज एंजोई करों कि अपर्द वेख्या मंगाइंगे चाहिए प्लेट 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 लोग अपर्द का लाई प्लेट लोग इन पर लोग झाल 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 तो दोस्तों फाइनल ये मेरा बाइक छीख हो गया है ये रेडी हो गया है फिर से आएक्शितार दो करने के लिए आप लोग तयार है फिर से मज़ेदार एक्सप्र्मेंट आएगा ये ये कि झाल